Welcome to Tadka with Bhavana. और आज हम बनाने वाले हैं ढाबा स्टाइल के छोले भटूरे, वो भी एक वीडियो में, तो बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए। तो हम छोलों को पहले भिगो लेंगे रात में। अगर आप चाहें तो आप चार घंटे पहले भिगो कर रख सकते हैं और रात में भी एक दिन के लिए भिगो सकते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा रहेगा और अच्छे तरीके से सूख जाएंगे। तो देखिए अच्छी तरीके से हम हमने भिगो लिया है, एक रात के लिए हमने भिगो चुका है। और ये हम निकाल लेंगे और इसमें उबालेंगे। अब तो थोड़ी चीज़ें डालेंगे। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं। और ये देखिए अब इसमें हम सबसे पहले तेज़पत्ता डालेंगे, दो तीन लीव्स हम इसमें डाल देंगे। आ, ये बहुत अच्छी तरीके से छोले भटूरे बनते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे पहले सबसे थोड़ा सा सोडा, और अब हम डाल देते हैं इसमें दो चम्मच बड़े नमक, और अब नमक अपने अनुसार डालेगा, स्वाद के अनुसार। और इसमें हम एक कप हम पानी डाल देंगे। और अब हम पानी डाल देंगे, उसके बाद अब हम इसमें एक ऐसी चीज़ डालेंगे जिससे कलर, जो छोलों का कलर है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से उसमें रंग आए। तो हम एक कपड़ा लेंगे और उसे धो लेंगे और उसमें हम पत्ती डाल देंगे, चाय पत्ती ही घर में बहुत आसानी से मिल जाती है। और अच्छी तरीके से एक पोटली बनाकर अच्छी तरीके से बांधकर हम उन उस पोटली को हम इसमें छोलों में डाल देंगे, जिससे बहुत अच्छा रंग आता है। और छोलों का जो काले काले बाहर वाले छोले आप देखते हो उनका रंग इसी वजह से आता है। और अब हम इसमें लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची इलायची डाल देंगे और कुकर को रख देंगे हम आ, रखने, ठीक है, उबाल दो सीटी आने तक। तो अब हम सबसे पहले प्याज, मिर्च, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन ये सब मिक्सी में पीस लेंगे, मसाला तैयार कर लेंगे। तो जो हम बता रहे थे भटूरे के लिए एक मस्त तरीके से बिना सोडो डाले, तो सबसे पहले घरों में आपको ब्रेड तो आसानी से मिल ही जाती है। तो हम सबसे पहले ब्रेड को अच्छे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। तो हम सारी ब्रेडों को, ये एक सीक्रेट है जिससे अगर सोडा ना, सोडा डालते ही तो थोड़ा भटूरे आप लोगों ने देखे होंगे थोड़ा आ, स्वाद अजीब सा हो जाता है, उसमें थोड़ा थोड़ा खट्टा सा अजीब सा आता है। तो इसलिए बिना सोडे में आप ये दूध डालकर ब्रेड को भिगोने रख देंगे। और अब हम ले लेते हैं मैदा। तो हम भटूरों का ही बैटर बना रहे हैं। तो इसमें अब हम आटा लगाने के लिए मैदा ले लिए है और इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा, और ये हमारा नमक, और ये हल्के से दो चम्मच बराबर चीनी डाल देंगे। ये अच्छे से चीनी डाल दी है। और अब हम इसमें डालेंगे दही।
और दही डालने के बाद अब हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। और जो ब्रेड हमने सोखने रखी थी दूध के साथ, वो सारी ब्रेड इसमें डाल देंगे। आप देखो, आप देख सकते हैं ना सोडा डाला, ना बेकिंग पाउडर, कुछ नहीं, ना इनो, कुछ भी नहीं। और ये बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। तो हम इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये डो तैयार कर लेते हैं। अब इसे अच्छी तरीके से हम लोच देंगे और इसे हम एक घंटे के लिए रख देंगे रेस्ट करने। तो यहाँ पर हमारे छोले उबल चुके हैं, दो सीटी लग चुकी है और ये सारे तेज पत्ते हम इसमें से निकाल देंगे और जो पोटली थी वो भी निकाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से निकाल देंगे। और अब हम डालते हैं छोले बनाने की रेसिपीज़। तो ये देखिए हमने कढ़ाई रख दी है और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, सरसों, ये तरीके से। इस तो ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे जीरा। जीरे के बाद जो हमने पेस्ट बनाया था अदरक, प्याज, लहसुन, टमाटर का, वो सब डाल देंगे इसमें। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, हम सारी रेसिपीज़ बताएंगे और आपको आंसर ज़रूर देंगे। तो ये देखिए हम इसमें तेल छूट जाए तब तक हम इसे पकाएंगे और इसमें अब थोड़े से मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे धनिया पाउडर और फिर हल्दी, एक चम्मच बराबर हल्दी डालेंगे। और इसमें हम डालेंगे अब कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा इससे भी रंग आता है तो लाल लाल छोले आएंगे। तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी रेड मिर्च तो हम इसे डालेंगे। पंजाबी छोले बना रहे हैं तो थोड़ा सा तो लाल छोले तो होने ही चाहिए थोड़े। तो अब हम इसमें डालेंगे एक आमचूर। आमचूर डालने के बाद हम तेल छूट जाने तक इसे हम पका लेंगे, तो थोड़ा पकने देंगे। देखिए अच्छी तरीके से तेल छूट चुका है और ये मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसमें थोड़ी सी कस्तूरी डालेंगे, इसे मसल लेंगे हाथों से और अब हम इसमें डाल देंगे कस्तूरी और इसे थोड़ी देर ऐसी हम मसाले को पकाएंगे। तो अब हम जो कुकर में छोले उबले थे वो सारे इसी में डाल देंगे, बिना पानी निकाले सभी सारे छोले हम इसी में डाल देंगे। देख सकते हैं आप अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर देंगे। इसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा डालना है तो डाल सकते हैं। तो हम इसे पंद्रह बीस मिनट तक पकने देंगे। ये देखिए हमारे छोले बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो गए हैं और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए भटूरे बनाने की रेसिपीज़ देखते हैं। तो सबसे पहले तेल गरम कर लेंगे और जो हमारा आटा रेस्ट के लिए रखा था वो ये देखो बहुत अच्छी तरीके से ये फूल चुका है। तो हम इसे बहुत अच्छी तरीके से लोच देंगे, अच्छे से पटक पटक के हम इसे लोच देंगे। तो अच्छी तरीके से हम इसे लोच दे देते हैं।
देखिए, ये अच्छी तरीके से लोच दे चुका है। अब इसमें से हम थोड़ी सी लोई लेंगे और मैदा लगा सकते हैं और या फिर ऑयल भी थोड़ा सा लगा सकते हैं। और फिर हम इसे गोल गोल या लंबे ओवल जो भी शेप देना चाहे भटूरों की, हम उसे ऐसे ही बना देंगे। और ये देखो, इसी इसी तरीके से हम बेल लेंगे। थोड़ा सा ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला, जिससे फटेंगे तो हमारे भटूरे बिल्कुल नहीं फूलेंगे। तो इसलिए हम थोड़ा सा ना मोटा ज़्यादा करेंगे और ना ही पतला ज़्यादा करेंगे। तो हम मीडियम साइज़ के बेल लेंगे और ये बहुत अच्छी तरीके से बेल चुका है। तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। एक ही वीडियो में हमने दोनों दिखाई है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत अच्छी तरीके से बहुत ही मज़ेदार ट्रिक के साथ बताई है हम लोगों ने। और ये हम बहुत ऑयल गर्म हो जाने के बाद ही डालेंगे। तो हमने ये भटूरा डाल चुका है और अच्छी तरीके से हम इसमें डाल देंगे। और ये देखो थोड़ा सा हम अब हम इसे थोड़ा सा दबाएंगे और अच्छी तरीके से दबाएंगे जिससे ये ऑयल ऊपर इसके आ जाए और अच्छे तरीके से भटूरा हमारा फूलने लगेगा। तो ये देखिए बिना सोडा के आप देख सकते हैं। देखिए रिज़ल्ट तो हम बनाने की ट्रिक है, लेकिन आप लोग रिज़ल्ट खुद देख सकते हैं। हमने बिना सोडा की डाला था और ये बिल्कुल अच्छी तरीके से फूला है। और हम ऐसे ही सारे भटूरे तैयार कर लेते हैं। ये देखिए अच्छी तरीके से और सभी फूलेंगे हमारे भटूरे, एक भी ऐसा नहीं होगा जिसे नहीं। बस आपको ध्यान रखना है ना ज़्यादा मोटा बेलना है ना ज़्यादा पतला, जिससे हमारे chhole bhature बिल्कुल परफेक्ट बने। तो ये देखिए ये भी हमारा भटूरा फूला हुआ है और ये अच्छी तरीके से फूल चुका है। हम थोड़ा सा दबाएंगे और इस तरीके से सारे भटूरे हम सेक लेंगे। तो ये देखिए, और अब हमारे छोले और भटूरे के बिल्कुल थाली रेडी है। आप प्याज सलाद
बिना इनो के और बिना सोडा के ऐसे भटूरे बिना इनो और बिना उसके आराम से बन जाते हैं। और दोनों चीज़ें देखनी है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ दोनों चीज़ें मिलेंगी, ढाबा स्टाइल chhole और भटूरे।
टेस्ट कर कर बता रहे हैं। तो तब तक आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और घर पे ज़रूर बनाइएगा अपने मेहमानों के लिए, अपने बच्चों के लिए, उन्हें भी खुश कीजिएगा। बहुत स्वादिष्ट बनते हैं, बिल्कुल पंजाबी स्टाइल की। Thanks for watching, bye.